हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Lakshmi veg kitchen and lifestyle. आज मैं बहुत ही टेस्टी समर स्पेशल आम पना की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे आप आम जूस भी बोल सकते हैं। ये पीने में बहुत टेस्टी लगता है और गर्मी में लू से बचाता है। तो, तो चलिए हम आम पना बनाना शुरू करते हैं। आम पना बनाने के लिए हमने यहाँ पर चार बॉईल किया हुआ कच्चा आम लिया है और ये अच्छे से बॉईल हो गया है। एक कटोरी फ्रेश पुदीना पत्ती, पाँच चम्मच शक्कर लिया है, एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और चुटकी भर हमने काली मिर्च पाउडर लिया है। तो यहाँ पर देखिए हमने आम की जो पेस्ट है यानी प्यूरी उसे हमने निकाल लिया है और यहाँ पर पुदीना पत्ती को हमने अच्छे से बारीक पेस्ट कर लिया है और ये आम के प्यूरी और पुदीना पत्ती को अच्छे से हमने छन्नी में छान लिया है। इसमें रेशा बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए आम की जो प्यूरी हमने निकाल कर रखा है इसे एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं बिना ग्राइंडर के बना रही हूँ, तो आप भी बना सकते हैं। अब इसमें हम पुदीना की जो प्यूरी बना कर रखे हैं इसे डाल देंगे। तो छानने से इसमें बिल्कुल भी रेशा नहीं रहता है। तो दोस्तों गर्मी का सीज़न चल रहा है और बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, तो गर्मी से बचने के लिए इस तरीके से आप घर पर आसान तरीके से आम पना बना सकते हैं। अब इसमें मैं काला नमक ऐड कर देती हूँ। अब इसमें मैं जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर ऐड कर देती हूँ। अब इसमें हम शक्कर डाल देंगे। तो शक्कर यहाँ पर मैं पाँच चम्मच ली थी, पाँच बड़ा चम्मच, तो मैं चार चम्मच के लगभग शक्कर ऐड कर दी हूँ। अब इसमें हम अच्छे से मिला लेंगे पानी। तो यहाँ पर मैं ठंडा पानी यूज़ कर रही हूँ। तो इसको अच्छे से मिलाना है। तो अभी देखिए इसमें थोड़ा सा गांठे जैसे बनने लगा है। तो इसको अच्छे से चम्मच से स्मूथ बना लेंगे हम। तो बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है ये, एक बार ज़रूर ट्राई करिए मेरे तरीके से। तो देखिए इसे हमने छान लिया है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा था तो इसको हमने देखिए उस वाले बाउल में भी रख दिया है। तो उसको हम इस ग्लास में डाल देंगे। तो उससे पहले हम यहाँ पर थोड़ा सा ग्लास को डेकोरेट करेंगे। तो मैं इसी आम पने में हल्का सा डीप करूँगी। उसके बाद यहाँ पर जो शक्कर बचा है उस उसमें मैं इसे देखिए लगा लूँगी। बहुत आसान तरीके से ये बढ़िया से शक्कर लग गया है। तो ऐसे ही आसान तरीके से आप जो है डेकोरेट कर सकते हैं। तो मैंने दूसरा ग्लास भी डेकोरेट कर लिया है। तो अब इसमें मैं आम पना डाल देती हूँ गिलास में।
तो ये थोड़ा गाढ़ा है तो आप इसे पतला भी कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो, पतला या गाढ़ा। तो मुझे ऐसे ही पसंद है तो मैं इतने ही गाढ़ा बना रही हूँ। तो ये देखिए बन गया है। अब इसमें मैं आइस क्यूब डाल देती हूँ। अगर आपको ज़्यादा ठंडा नहीं पसंद है तो यहाँ पर आप आइस क्यूब स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दो दो आइस क्यूब डाल दी हूँ गिलास में। अब इसमें हम डेकोरेट करने के लिए थोड़े से पुदीना पत्ती लगा देंगे, देखने में और भी अच्छा लगेगा। तो इस गिलास में भी हम पुदीना पत्ती लगा देते हैं। तो दोस्तों मेरे वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करिएगा और न्यू वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं नया वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और आप मेरा वीडियो आसानी से देख पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने बाउल में लिया है इसमें भी मैं पुदीना पत्ती लगा देती हूँ ताकि देखने में अच्छा लगे और इसमें मैं आइस क्यूब डाल देती हूँ। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में और पीने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो आप भी बनाइए और फैमिली और दोस्तों में एंजॉय करिए। तो ये देखिए दोस्तों, I hope कि आप लोगों को आज की हमारी आम पना की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करिएगा। मैं इसी तरीके से नए नए और सिंपल सी रेसिपी लेकर आती रहूँगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.